हालो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माई यूटूब चाइनल आज मैं आप लो के लिए एक और नई स्नेक्स की रेसिपी लेके आई हूँ इसे बनाना बहुत ही असान है इसे एक वार जरूर ट्राइ करें इसे खा कर आपका पेट तो भर जाएगा पर मन बिल्कुल नहीं भरेगा तो चलो रेसिपी स्टार्ट करते हैं इसे बनाने के लिए एक कच्चा आलू को अच्छे से चीर के साप करें और उसे करस कर ले सब दाना को आप एक घंटे पहले ही फुला ले अब इसमें हम डालेंगे एक प्याद बारी कटा हुआ, आलू करस किया हुआ, दो चमच मैदा, एक चमच कॉन फ्लॉर अगर आपके पास कॉन फ्लॉर नहीं है तो आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं एक हाफ इस्पून नमक, एक हाफ इस्पून गरम मसाला खल्दी पॉडर लैसुन का पेस्ट सबको अच्छे से विक्स कर लें इसमें पानी बिल्कुल न डालें यह सबुदाना और आलू के जो पानी छोड़ेगा न उसी से यह अच्छे से मैस हो जाता है आप इसे अच्छे से मैस कर लें और आप अच्छे जिस भी अकार में बनाना चाहते हैं उस अकार में बना लें यह खाने में बहुत ही तेश्टी लगता है आप इसे हरी चपनी के साथ खाएं दही के साथ खाएं इसे पहले से बना के रख लेने से इजी होता है अब एक एक करके हम इसमें डालेंगे एक बार में ज्यादा न डाले नहीं तो यह आपस में चिपक जाएंगे इसे अच्छे से गॉल्डिन ब्राउन फ्राइ कर लेना है किसे तेज आज पे बिल्कुल फ्राइ नहीं करें नहीं तो यह उपर से पक जाएगा और अंदर में कच्छा रह जाएगा दिखो यह हमारा बहुत ही अच्छा कलर आ गया है अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे दिखो हमारा सबुदाना बरा रेस्पी तयार हो चुका है आप एक वारी से जरूर ट्राइ करें ठैंक यू बाई बाई